इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।
आनंद लो प्रतिदिन के जीवन का में हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सबका धन्यवाद। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप कार्यक्रम का आनंद लेंगे और न केवल आपका आनंद अच्छा होगा बल्कि आपका दिन भी अच्छा होगा। हम आज बात कर रहे हैं, हमने कल अपनी समस्याओं से न भागने के बारे में बात की थी। मैं इसे वास्तविकता से भागना बंद करें कह रही हूँ। हमने ऐसा करने की प्रवृत्ति नहीं होनी चाहिए। यदि ये कुछ ऐसा है जिससे हम अपने जीवन में निपटना नहीं चाहते तो हम इसे अपनी आत्मा की गहराई से कहीं छिपाने की कोशिश करते हैं और सोचते हैं ऐसा नहीं है, पर वो होता ही है। लेकिन अगर हम ऐसा करने में सफल नहीं होते हैं तो कई बार ये अन्य तरीकों से हमारे सामने आ जाता है। इसलिए मुझे लगता है कि कई लोगों के लिए ये जीवन का एक ऐसा समय है जब आपको खड़े खड़े वो उद्धार का काम देखो जो यहोवा आज तुम्हारे लिए करेगा की आवश्यकता है। यही बात परमेश्वर ने इजरायलियों से तब कही थी जब वो उसे भागने की कोशिश कर रहे थे। मिस्र की सेना उनका पीछा कर रही थी, लाल समुद्र उनके सामने था और वो डर गए थे और वो भागना चाहते थे और वो अपनी समस्याओं के लिए हर किसी को दोषी ठहरा रहे थे। और परमेश्वर ने कहा, खड़े खड़े वो उद्धार का काम देखो जो यहोवा आज तुम्हारे लिए करेगा। जब आप स्थिर खड़े रहते हैं तो क्या होता है? यदि आप स्थिर हो जाओ और शांत हो जाओ तो आप वास्तव में परमेश्वर को सुन सकते हो। आप सुन सकते हैं कि उन्हें आपसे क्या कहना है। मुझे अपने जीवन का वो समय याद आ रहा है जब मैं डेव और मेरी शादी की सभी समस्याओं के लिए डेव को जिम्मेदार ठहरा रही थी और एक दिन मैं डेव के बदलने के लिए प्रार्थना कर रही थी। ये दिलचस्प है कि हम दूसरों के बदलने के लिए प्रार्थना करते हैं, लेकिन वास्तव में हम नहीं बदलते। और मुझे याद है कि प्रभु ने मेरे हृदय से बात की थी और उन्होंने कहा था, डेव समस्या नहीं है। और मैंने सोचा तो फिर कौन समस्या है? मुझे ये समझ नहीं आया। आखिर आखिर में मुझे इस तथ्य का सामना करना पड़ा कि मेरा ही रवैया खराब था। हाँ, मैं जानती हूँ मैं अब बहुत प्यारी हूँ और आपके लिए इस पर विश्वास करना कठिन है, लेकिन मेरा रवैया बुरा था, सचमुच बहुत बुरा। और मेरे जीवन पर एक बुलावा आया। परमेश्वर ने मुझे अपने वचन सिखाने के लिए उपयोग करना चाहा और मैं छोटी-छोटी चीज़ें कर रही थी, थोड़ा बाइबल अध्ययन और थोड़ा ये थोड़ा वो, लेकिन मेरे पास एक बड़ा दृष्टिकोण था, मेरे जीवन के लिए एक बड़ा सपना था और मैं चाहती थी कि परमेश्वर मेरे जीवन में बड़े काम करें, लेकिन मैं उन्हें मेरे साथ सौदा नहीं करने दे रही थी। मैं हर चीज़ से भाग रही थी और जिन तरीकों से हम चीज़ों से भागते हैं उनमें से एक तरीका यह है कि हम अपनी समस्याओं का दोष किसी और पर मढ़ देते हैं। और यदि आप बदलोगे तो मैं बेहतर व्यवहार करूंगी। तो कल हमने बाइबल में भाग लेने वाले लोगों को देखा। मूसा मिस्र से भाग गया, परंतु परमेश्वर ने उसे वहां वापस भेज दिया। हाजिरा अपनी मालकिन के पास से भागी, लेकिन परमेश्वर ने कहा अपनी स्वामिनी के पास लौट जा और उसके वश में रह, भले ही सारे उनके साथ वही व्यवहार नहीं कर रही थी। हाजिरा का रवैया भी बुरा था जिससे परमेश्वर निपटना चाहते थे। और मुझे लगता है कि जब कल हमारा कार्यक्रम खत्म हुआ तो हम एलिया के बारे में बात कर रहे थे, परमेश्वर का एक महान पैगंबर जो था। निश्चित रूप से वो उस प्रकार का आदमी नहीं था जो अपनी समस्याओं से भाग जाए, लेकिन वो परमेश्वर का काम करते करते थक गया था। आप जानते भले ही आप परमेश्वर का काम कर रहे हो, कभी-कभी आप इससे थक सकते हैं। और उससे पिछले दिन 450, अ, बार पैगंबरों को मार डाला था और बाइबल कहती है उसके टुकड़े कर डाले। मेरा मतलब है मैं कल्पना भी नहीं कर सकती कि वो किस तरह का काम था और वो वाकई में थक गया था। और इसलिए जब इज़ेबेल ने सुना कि एलिय्याह ने उसके नबियों के साथ क्या किया है, तो उसने एलिय्याह को धमकी दी और कहा कि वो उसे मार डालेगी। और बाइबल कहती है कि वो जंगल में भाग गया और एक पेड़ के नीचे बैठ गया और उसने परमेश्वर से कहा, यदि मेरा जीवन इसी तरह चलता रहा तो आप मुझे मार भी सकते हैं। वो मरना चाहता था। उसका रवैया खराब था और उसे अपने ऊपर दया आ रही थी और एक स्वर्गदूत ने आकर उसे भोजन दिया, जिसके बाद उसने एक झपकी ले ली और वहीं देवदूत वापस आया और उसे एक भोजन दिया और उसे झपकी लेने का मौका दिया। जब आप इसके बारे में सोचते हैं तो वो वास्तव में एक दिलचस्प कहानी है। उसके सामने ये बड़ी समस्या थी और परमेश्वर ने कहा, तुम्हें अच्छे भोजन और झपकी की ज़रूरत है। और आप जानते हैं, कभी-कभी आपको इससे पहले कि आप सुन सके कि परमेश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं, आपको थोड़ा समय आराम करना होगा। यदि आप स्वयं थक चुके हैं और आपका मूड ख़राब है, आप सभी हतोत्साहित हैं, निराश हैं और आप अपनी सभी समस्याओं का दोष किसी और पर मढ़ रहे हैं, शायद इससे पहले कि आप परमेश्वर को सुन सके आपको थोड़ा आराम करने की ज़रूरत है और ये सुनने के लिए तैयार रहना है कि परमेश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं। खैर, एलिय्याह को आराम मिलने के बाद परमेश्वर ने उसे कहा, तेरा यहाँ क्या काम? <laughs> मुझे ये अच्छा लगता है, तेरा यहाँ क्या काम? और उसने उत्तर दिया, ये एक राजा उन्नीस तेरह सोलह में है। उसने उत्तर दिया, सेनाओं के परमेश्वर यहोवा के निमित्त मुझे बड़ी जलन हुई है, क्योंकि इज़राइलियों ने तेरी वाचा टाल दी, तेरी वेदियों को गिरा दिया। अब ध्यान दें, आप जानते हैं परमेश्वर ने कहा तेरा यहाँ क्या काम, और वो परमेश्वर को सब कुछ बताने लगता है कि बाकी सभी लोग गलत कर रहे हैं, तेरे नबियों को तलवार से घात किया है और मैं ही अकेला रह गया हूँ। क्या हम कभी-कभी ऐसे नहीं होते? मैं अकेली ही हूँ जो सही काम कर रही हूँ और मुझे समझ नहीं आता कि मेरे जीवन में ये सब चीज़ें क्यों चल रही हैं। आप उन सभी अन्य लोगों से क्यों नहीं निपटते जो समस्या प्रतीत होते हैं, और मैं ही अकेला रह गया हूँ और वे मेरे प्राणों के भी खोजी हैं। और मुझे परमेश्वर ने जो कहा वो पसंद आया, लौट कर दमिश्क के जंगल में जा। याद रखिए, हम इस बारे में बात कर रहे हैं कि जिन स्थानों पर हम भागते हैं परमेश्वर हमें कैसे वापस भेजते हैं और हमें उन मुद्दों से निपटना होता है जहां से हम भागे थे।
लौटकर दमिश्क के जंगल को जा और वहां पहुंचकर आराम का राजा होने के लिए इज़राइल का और इज़राइल का राजा होने के लिए निमशी के पोते येहू का, और मुझे ये पसंद है, और अपने स्थान पर नबी होने के लिए आबेलमहोला के शाताब के पुत्र एलीशा का अभिषेक करना। आप ये कैसे चाहेंगे? आपको ऐसा लगता है जैसे आपने अच्छा काम किया। आप पूरी तरह थक चुके हैं और आपको कोई मारने की कोशिश कर रहा है। आप दौड़ते हैं, परमेश्वर कहते हैं आप वापस जाओ और अपना स्थान लेने के लिए किसी का अभिषेक करो। कभी-कभी मैं आपको ये बताऊंगी कि परमेश्वर जो चीज़ें परमेश्वर हमसे करने के लिए कहते हैं वे आसान नहीं है, लेकिन मैं आपको ये बताऊंगी जो कोई भी परमेश्वर का आज्ञाकारी है, मैं अभी आपसे बात कर रही हूँ, यदि आप परमेश्वर के प्रति आज्ञाकारी हैं तो चाहे वो कितना भी कठिन क्यों ना हो, परमेश्वर आपके जीवन को इस तरह से आशीर्वाद देंगे कि आप कल्पना भी नहीं कर पाएंगे। आखिरी आदमी जिसके बारे में हम बात करेंगे, आखिरी नहीं और भी कुछ है, लेकिन योना की परमेश्वर से भाग गया था। और मुझे लगता है कि कभी-कभी हम सोचते हैं कि अगर हम परमेश्वर से दूर भागेंगे, उससे काफ़ी दूर भाग जाएंगे, तो वो अपना मन बदल लेंगे और हमें कुछ आसान काम देंगे, कुछ आसान काम देंगे जिससे निपटना आसान हो। शायद परमेश्वर आपसे कह रहे हैं कि आपको किसी को माफ़ करने की ज़रूरत है और आपको जाकर उन्हें आशीर्वाद देना होगा और उनके प्रति दयालु होना होगा। और आप ऐसे हैं जैसे आपके पास चयनात्मक श्रवण है, आपके पास नहीं है परमेश्वर से वो सुनना नहीं चाहते, आप एक और चयन चाहते हैं और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितनी देर तक प्रतीक्षा करते हैं। और ये योना में कहा गया, वास्तव में आपको इस पूरी कहानी को पाने के लिए पूरी किताब पढ़नी होगी, लेकिन इसके अध्याय एक दो तीन में है, योना परमेश्वर के बुलावे के <clears throat> बुलावे से नीनवे शहर जाने के लिए भागा। परमेश्वर ने उसे कहा, उठकर उस बड़े नगर नीनवे को जाओ और प्रचार कर। खैर, योना ने ऐसा नहीं किया, उसने नीनवे को सुसमाचार सुनने के लायक भी नहीं समझा, उसे उनकी परवाह नहीं थी, वो उन्हें पसंद नहीं करता था, वो वहां नहीं जाना चाहता था। तो बाइबल कहती है कि परंतु योना यहोवा के सम्मुख से तरशीश को भाग जाने के लिए उठा और अ, अ, यानो नगर को जाकर तरशीश जाने वाला एक जहाज पाया। क्या कोई इस समय इस कार्यक्रम को देख रहा है? आश्चर्य है कि आप में से कितने लोग परमेश्वर से भाग रहे हैं और ऐसा दिखावा करने की कोशिश करें जैसे परमेश्वर अस्तित्व में है ही नहीं, और आप बस अपना काम कर रहे हैं, अपना जीवन जी रहे हैं और ऐसे काम कर रहे हैं जो आप जानते हैं कि आपको नहीं करना चाहिए, ये सोचकर कि ये ये ठीक है, आप इससे काम चला लेंगे। खैर, आप पाप का परिणाम देखते हैं। इसीलिए योना तरशीश जाने के लिए एक जहाज पर चढ़ गया, वो जो नीनवे से बिल्कुल विपरीत दिशा थी, और एक बड़ा तूफान आया और अंत में जोना ने उन दोनों से कहा, मुझे उठाकर समुद्र में फेंक दो, तब समुद्र शांत पड़ जाएगा। उन्होंने ऐसा किया और एक बड़े से मगरमच्छ ने योना को निगल लिया। आपने कहानी सुनी होगी। अब शायद आप में से कुछ लोग ये न सोच लिए कि ये वास्तविक है। आपको लग रहा होगा कि ये एक मिथक है या कोई मनगढ़ंत कहानी है, लेकिन मैं आपको बता सकती हूँ कि एक मगरमच्छ ने योना को निगल लिया था और अंततः जब वो मगरमच्छ के पेट में था। क्या ये दिलचस्प नहीं है कि कभी-कभी हम तब तक पश्चाताप नहीं करेंगे जब तक हम ऐसी विकट परिस्थितियों में न हो। मैं आपके बारे में नहीं जानती, लेकिन मैं कल्पना नहीं कर सकती कि इस मगरमच्छ के पेट में क्या होता। और मगरमच्छ का पेट इतना बड़ा होता है कि उसमें एक आदमी समा सकता है। खैर, मैं बात जानती हूँ कि वहाँ निश्चित रूप से अच्छी गंध तो नहीं आ रही होगी। उसके सिर के चारों ओर समुद्री शैवाल लिपटी हुई थी। भयानक चीज थी और इसलिए अंततः उसे पश्चाताप हुआ। उसने परमेश्वर को पुकारा। <laughs> तब यहोवा का ये वचन दूसरी बार योना के पास पहुंचा, उठकर उस बड़े नगर नीनवे को जा और उसमें प्रचार कर। मुझे खेद है, लेकिन मैं इस कहानी पर हंसे बिना नहीं रह सकती। योना इन सब से गुजरा और फिर भी परमेश्वर के पास उसके लिए बिल्कुल वही उत्तर था, जाओ और वही करो जो मैंने तुम्हें करने के लिए कहा है। जो कोई भी परमेश्वर की इच्छा को जानता है और उससे भाग रहा है, उसके जीवन में परेशानी होगी। शायद मुझे इसे फिर से कहने की आवश्यकता है, जो कोई भी परमेश्वर की इच्छा को जानता है और उससे भाग रहा है, उसके जीवन में परेशानी होगी। कुछ समय के लिए आप सोच सकते हैं कि आप इस चीज़ को हराने में सक्षम रहे हैं, लेकिन आखिरकार ये आपको पकड़ लेगी। इसमें कहा गया है, और वो दास जो अपने स्वामी की इच्छा जानता था और तैयार न रहा और न उसकी इच्छा के अनुसार चला, बहुत मार खाएगा। अब ये वास्तव में शारीरिक पिटाई के बारे में बात नहीं कर रहा है, ये इसके बारे में बात कर रहा है कि आपको इतनी सारी समस्याएं होने वाली हैं कि आप नहीं जान पाएंगे कि क्या करें। दाऊद भी परमेश्वर का आदमी था, लेकिन हमारी तरह उसमें भी कमजोरियां थी और उसने बतशेबा के साथ व्यभिचार करके उसके साथ बहुत बड़ा पाप किया। और बाइबल वास्तव में कहती है कि जब राजा युद्ध पर जाते थे तो दाऊद घर पर ही रहता था। खैर, वो वहां नहीं था जहां उसे होना चाहिए था। कई बार यदि आप वहां नहीं होते जहां आपको होना चाहिए, तभी आप मुसीबत में पड़ जाते हैं। आप सबको इससे सुनने की ज़रूरत है। यदि आप वहां नहीं हैं जहां आपको होना चाहिए तो आप परेशानी में पड़ सकते हैं। हो सकता है कि आप गलत समय पर गलत पार्टी में हों और मुसीबत में पड़ जाएं। उन जगहों से दूर रहें जहां आप जानते हैं कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। खैर, जब दाऊद घर पर ही था और बाकी सभी लोग युद्ध पर गए हुए थे, उसने बतशेबा को छत पर नहाते हुए देखा और वो उसे अपने पास ले आया और उसने उसके साथ व्यभिचार किया और वो गर्भवती हो गई। और इसलिए अब उसके सामने वास्तविक समस्या आई थी। देखिए, कभी-कभी एक समस्या दूसरी समस्या की ओर ले जाती है। उसके पास एक वास्तविक समस्या थी और इसलिए उसने कुछ ऐसा भी किया जिससे मामला और भी बदतर हो गया। उसका पति उरी आया, ये सोचकर घर आया कि वो अपनी पत्नी के साथ सोएगा और फिर वो सोचेगा कि बच्चा उसका है, लेकिन उरिया सम्मानित व्यक्ति था और उसने कहा, मैं ऐसा नहीं करूंगा, जब मेरे भाई अभी भी युद्ध लड़ रहे हो तो मैं अपना आनंद नहीं उठाऊंगा और अपनी पत्नी के साथ संबंध नहीं रखूंगा। और पूरे एक साल तक वो पूरी स्थिति को पूरे एक साल तक नज़रअंदाज करने में कामयाब रहा। और फिर परमेश्वर ने पैगंबर नाथन को दाऊद के पास भेजा। नाथन ने एक ऐसी कहानी सुनाई जिसने सचमुच दाऊद का दिल जीत लिया। एक ऐसी कहानी सुनाई जो मैं शायद कल आपके साथ साझा कर सकती हूँ अगर मेरे पास समय होगा तो। पता नहीं कि मैं करूँगी या नहीं। मुद्दा यह है कि आखिरकार वो होश में आया और जानता है कि उसे पश्चाताप करने की ज़रूरत है। आप जानते सत्य का सामना करना एकमात्र ऐसी चीज़ है जो हमें आज़ाद कर सकती है। यूहन्ना आठ इकतीस और बत्तीस कहता है, यदि तुम मेरे वचन में बने रहोगे तो सचमुच मेरे चेले ठहरोगे और सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। आप केवल सत्य का सामना करके ही स्वतंत्र हो सकते हैं। आइए मैं आपको सत्य के बारे में कुछ बातें बताऊं। सत्य की परिभाषा यह है कि चीजें वास्तव में वैसी ही हैं, न कि उस तरह जैसा हम सोचते हैं कि वे हैं। <laughs> परमेश्वर के दृष्टिकोण से सत्य वास्तविकता के बराबर है, हमारे दृष्टिकोण से नहीं बल्कि परमेश्वर के दृष्टिकोण से। परमेश्वर हमारे व्यवहार के बारे में क्या सोचते हैं, हम अपने जीवन में जो विकल्प चुन रहे हैं उनके बारे में परमेश्वर क्या सोचते हैं। मैं लोगों से कुछ बेहद अजीब बातें सुनती हूँ। एक बार एक महिला ने फ़ोन किया और कहा कि उसके कई दोस्त ऐसे काम कर रहे हैं जो बेईमानी है, लेकिन उन्हें ऐसा लगता है कि परमेश्वर उन्हें आशीर्वाद दे रहे हैं और वो जानना चाहती थी कि क्या वो बेईमानी कर सकती है और परमेश्वर उसे आशीर्वाद देंगे। मेरा मतलब है, इसका क्या मतलब है? आप ऐसा प्रश्न क्यों पूछेंगे? परमेश्वर हमें बताते हैं कि धन्य होने के लिए क्या करना है और क्या नहीं करना है, बस शर्त है कि हम उन आशीर्वादों को खोना न चाहें। हम सब परमेश्वर के साथ शांति चाहते हैं, है ना? मैं ये जानना चाहती हूँ कि जब मैं रात में अपना सिर तकिए पर रखती हूँ, और ऐसा नहीं है कि मैं एक आदर्श व्यक्ति हूँ क्योंकि ऐसा कोई दिन नहीं है जब मैं पूर्ण हूँ, लेकिन मैं ये जानना चाहती हूँ कि मैंने अपना सर्वश्रेष्ठ दिया है और जो चीज़ें मैंने गलत की उनका मुझे पश्चाताप हुआ। इस बिंदु तक पहुंचने में मुझे काफ़ी समय लगा। मैंने अपने जीवन के शुरुआती वर्षों में स्वयं इस तरह की बहुत सी दौड़ लगाई।
परमेश्वर के वचन में सत्य एक केंद्रीय विषय है। यीशु ने कहा, मैं सच्चाई हूँ। उन्होंने कहा, मार्ग और सच्चाई और जीवन मैं ही हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता। वो सत्य का शब्द है और हम वो हैं। बाइबल कहती है जो सत्य से संबंधित है। बाइबल यूहन्ना एक चौदह में कहती है, यीशु ने अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में डेरा किया। यूहन्ना एक सत्रह कहता है, इसलिए कि व्यवस्था तो मूसा के द्वारा दी गई, परंतु अनुग्रह और सच्चाई यीशु मसीह के द्वारा पहुँची। और मुझे ये बहुत पसंद है। भजन संहिता इक्यावन छः, देख तू हृदय की सच्चाई से प्रसन्न होता है और मेरे मन ही में ज्ञान सिखाएगा। हमें सच्चा होने के लिए सबसे पहली और सबसे महत्वपूर्ण जगह अपने भीतर है। बहाने बनाने और दूसरे लोगों को दोष देने की कोशिश न करें, बल्कि उन चीज़ों की जिम्मेदारी ले जो हम करते हैं और परमेश्वर नहीं चाहते कि हम करें। परमेश्वर के पास हम में से प्रत्येक के लिए एक अच्छी जीवन योजना है, लेकिन हमें सच्चाई पर चलने की ज़रूरत है। हमें सत्य से प्रेम करने की आवश्यकता है। परमेश्वर सत्य से प्रेम करते हैं। आप जानते हैं, दाऊद सच्चाई का सामना करने के बाद पश्चाताप करने में सक्षम था और उसने कहा, पश्चाताप करने के बाद उसकी शांति उसे वापस मिल गई। खैर, ऐसे कई अलग-अलग तरीके हैं जिनसे लोग परमेश्वर से दूर भागते हैं और वास्तव में मैंने छह तरीके बनाए हैं जिनके बारे में मैं बात करना चाहती हूँ। हम संभवतः आज ही उनमें से किसी एक तक पहुँचेंगे और फिर हम कल तक इसके बारे में फिर से बात करेंगे। लेकिन लोगों द्वारा अपनी समस्याओं से भागने का एक तरीका बहाना बनाना है। योना ने बहाना बनाया, उसने ये नहीं सोचा कि नीनवे सुसमाचार के योग्य थे। मुझे नहीं पता कि दाऊद किस तरह के बहाने बना रहा था, लेकिन मुझे यकीन है कि वो कुछ अच्छे बहाने बना रहा था, क्योंकि दाऊद एक ऐसा व्यक्ति था जो परमेश्वर के दिल के करीब था। बाइबल वास्तव में कहती है, यहोवा ने अपने लिए एक ऐसे पुरुष को ढूंढ लिया जो उसके मन के अनुसार है, और फिर भी वो पूरे एक वर्ष तक अपने पाप को नजरअंदाज करने में कामयाब रहा। मैं कल्पना भी नहीं कर सकती कि दाऊद कितना दुखी रहा होगा। और वास्तव में मैं आज आपको कहानी सुनाऊँगी। परमेश्वर ने नाथन भविष्यवक्ता को दाऊद के पास भेजा और दाऊद एक राजा के रूप में स्थितियों में निर्णय लेने के आदी थे और इसलिए नाथन ने उसके सामने एक स्थिति रखी जो वास्तव में एक काल्पनिक स्थिति थी। उसने कहा, एक शहर में दो आदमी थे, एक धनी और एक निर्धन। धनी आदमी के पास बहुत सारी भेड़ बकरियाँ और गाय बैल थे, लेकिन निर्धन आदमी के पास केवल एक छोटी सी मेमनी थी जिसे उसने खरीदा था और उसने उसे पाला और वो उसके साथ बड़ी हुई, वो उसके लिए बेटी के समान थी। एक दिन एक यात्री धनी आदमी के पास आया, लेकिन धनी आदमी ने यात्री के भोजन तैयार करने के लिए अपनी भेड़ों में से एक को ले जाने से इनकार कर दिया और इसके बजाय उसने उस आदमी से भेड़ ली जिसके पास केवल एक ही थी। उसने निर्धन आदमी की भेड़ ले ली। धनी आदमी ने निर्धन आदमी के साथ दुर्व्यवहार किया और वो जो एक चीज उसके पास थी उसे ले लिया। बाइबल कहती है कि दाऊद का कोप उस मनुष्य पर बहुत भड़का, वो इस स्थिति से बहुत क्रोधित हो गया था, वह बहुत परेशान था। और तब नातान ने दाऊद से कहा, तू ही वो मनुष्य है। वाह, मैं इसकी कल्पना भी नहीं कर सकती। आप जानते हैं कि आप कभी किसी और को दोष देते हैं और परमेश्वर ने आपको सच्चाई में रूबरू कराया। मैंने साझा किया है कि मैं डेव में बदलाव के लिए प्रार्थना करती थी। मुझे यकीन था कि वो हमारी शादी में समस्या थी और परमेश्वर ने कहा, ये डेव नहीं है, ये तुम हो। खैर, ये मेरे लिए कठिन था लेकिन अच्छा था। आप जानते हैं ऐसी बहुत सी चीज़ें जो हमारे लिए कठिन होती हैं, लेकिन वास्तव में ऐसी चीज़ें जो हमारे लिए अच्छी होंगी यदि हम उनकी बात सुनेंगे। हो सकता है आप किसी और को बदलने के लिए प्रार्थना कर रहे हैं और ऐसा करने की बजाय आपको परमेश्वर से पूछना होगा कि क्या कुछ ऐसा है जिसे आपको बदलने की ज़रूरत है जो स्थिति या रिश्ते को बेहतर बना सके। और इसलिए अंततः दाऊद ने पश्चाताप की ये महान प्रार्थना की जिसे आप भजन इक्यावन में पा सकते हैं। उसकी शांति उसके पास वापस आ गई और मुक्ति का आनंद उसके पास वापस आ गया। दुखी मत होइए क्योंकि आप उन चीज़ों के लिए पश्चाताप नहीं करेंगे जिनके बारे में परमेश्वर आपसे निपटने की कोशिश करें, लेकिन लोगों द्वारा अपनी समस्याओं से भागने का एक तरीका बहाना है। हम सभी के पास उसका एक समूह है। कभी-कभी मैं ये छोटा बैग लेती हूँ जिसे मैं अपना एक्सक्यूज़ बैग कहती हूँ, और ऐसा लगता है कि जब भी हम कुछ भी करना चाहते हैं हम हमेशा कोई ना कोई बहाना बनाते हैं। आप जानते हैं मैंने ऐसा पहले कभी नहीं किया, या ये बहुत कठिन है, ये एक बहाना है जिसे लोग हर समय उपयोग करते हैं, ये बहुत कठिन होगा, कोई और ऐसा नहीं कर रहा है, मुझे ऐसा क्यों करना चाहिए। आज हमारे पास दुनिया में बहुत अनैतिकता है और लोगों द्वारा उपयोग किए जाने वाले बहानों में से एक ये है, हर कोई ऐसा कर रहा है, मुझे क्यों नहीं करना चाहिए। आप जानते हैं कि आप हर कोई नहीं है, आप परमेश्वर की संतान हैं, ये आप खुद एक ईसाई हैं, तो आपको परमेश्वर के वचन के अनुसार जीना चाहिए और ये नहीं सोचना चाहिए कि केवल समझौता करना और हर तरह की चीज़ें करना ठीक है क्योंकि दुनिया ऐसा कर रही है। मुझे याद है एक दिन मैं एक दुकान पर गई और मैं कुछ पहनने के लिए ढूंढ रही थी और मैंने इस पोशाक पर कोशिश की। ये तब की बात है जब लोग अपने कपड़ों में टांगों से ऊपर की ओर स्लिट पहनते थे। पोशाक मुझ पर अच्छी लग रही थी, लेकिन मैंने महिला से कहा, मैं इसे नहीं पहन सकती। और उसने कहा, ओ, लेकिन ये आप पर बहुत जच रही है, ये स्टाइल है। और मैंने कहा, मैं सुसमाचार की मंत्री हूँ, मैं सिर्फ वही नहीं करती जो स्टाइल है, मुझे वो करना है जो परमेश्वर को प्रसन्न करेगा। आप सिर्फ वही नहीं कर सकते जो स्टाइल है, या हमेशा वही नहीं पहन सकते जो स्टाइल में है। आपको वो करने की ज़रूरत है जिसके बारे में आपका मानना है कि इससे परमेश्वर प्रसन्न होंगे। और मैं जानती हूँ कभी-कभी लोगों को इस तरह उपदेश देना पसंद नहीं आता। वो चाहते हैं कि आप उनका सिर थपथपाए और उन्हें बताएं कि कितने अद्भुत हैं वो। आप जानते हैं आप अद्भुत हैं और परमेश्वर ने आपको बनाया है और उन्होंने आपको एक महान तरीके से बनाया है। लेकिन शब्द को जानना और शब्द के अनुसार जीने का निर्णय लेना महत्वपूर्ण है। और ये बताना मत बहाना बनाओ कि ये कोई नहीं कर रहा तो मैं क्यों करूँ। यदि आप जानते कि आप अकेले हैं जो परमेश्वर के वचन का पालन करते हैं, तो आप परमेश्वर के वचन का पालन करते हैं और परमेश्वर आपको आशीर्वाद देंगे। बहाने, मुझे क्षमा कर दो। यीशु लोगों को अपने पीछे चलने के लिए बुला रहे थे और शायद आज वो आप में से कुछ लोगों को कह रहे हैं, शायद आपका यीशु के साथ कोई रिश्ता नहीं है, शायद आपने उसे कभी भी अपने परमेश्वर और उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार नहीं किया। वो आपको बुला रहे हैं, आप इसे अपने दिल के अंदर महसूस कर सकते हैं। परमेश्वर आपको यीशु को अपने उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार करने और अपने पापों का पश्चाताप करने और दूसरी दिशा में मुड़ने और एक अलग तरह का जीवन जीने के लिए बुला रहे हैं। और यदि वो आप हैं और आपने कभी भी मसीह को अपने उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार नहीं किया है, तो आप अभी आपकी स्क्रीन पर एक नंबर है, आप कॉल कर सकते हैं और हमारे पास ऑपरेटर खड़े हैं जो आपको वो अधिक समझाने में प्रसन्नता महसूस करेंगे और आपके साथ प्रार्थना करेंगे। यीशु को अपने प्रभु और उद्धारकर्ता के रूप में प्राप्त करना बहुत आसान, बहुत सरल है। आपको बस विश्वास करने की आवश्यकता है। यीशु को प्रभु जानकर अंगीकार करें और अपने मन से विश्वास करें कि आप मानते हैं कि परमेश्वर ने उन्हें मृतकों में से उठाया और एक पापी जीवन से दूर जाने के लिए तैयार है और सीखे कि परमेश्वर के लिए कैसे जीना है। और सुनिए, लूका चौदह अठारह यह में यह कहा गया है, पर वे सब के सब क्षमा मांगने लगे। पहले से उनसे कहा, मैंने खेत मोल लिया है और आवश्यक है कि उसे देखो, मैं तुझसे विनती करता हूं, मुझे क्षमा करा दे। <laughs> और एक और ने कहा, मैंने ब्याह किया है इसलिए मैं नहीं आ सकता। मुझे लगता है कि उसने सोचा कि पत्नी की देखभाल करने में उसका सारा समय बर्बाद हो जाएगा। कृपया मुझे क्षमा करें, हमें परमेश्वर को अपनी सभी बहाने देना बंद करना है और बस इतना कहना होगा, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे पृथ्वी पर भी हो, यही हमारा अर्थ नहीं है। तो परमेश्वर की प्रार्थना करें। हम सभी राय से भरे हुए हैं, है ना? हमें इसके बारे में और उसके बारे में और कुछ और के बारे में राय मिली और हम सोचते हैं आपको उस तरह की कार नहीं चलानी चाहिए और आपको ऐसा नहीं करना चाहिए और आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं और आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आप जानते हैं यदि आप केवल अपने काम से काम रखते हैं तो आपके पास बहुत अधिक शांति होगी। रोमियो दो एक कहता है, जिस बात से तू दूसरे पर दोष लगाता है उसी बात से अपने आप को भी दोषी ठहराता है, इसलिए कि तू जो दोष लगाता है आप ही वही काम करता है। और बाइबल कहती है, हे दोष लगाने वाले, तू कोई क्यों न हो, तू निरुत्तर है, क्योंकि जिस बात में तू दूसरे पर दोष लगाता है उसी बात में अपने आप को भी दोषी ठहराता है, इसलिए कि तू जो दोष लगाता है आप ही वही काम करता है। आइए आज हम अपने आप पर एक अच्छी नजर डालें। आइए परमेश्वर को अपने वचन के प्रकाश में हमें परखने दें और कहें, परमेश्वर, हे परमेश्वर, आप मेरे जीवन में कोई भी क्षेत्र चुन सकते हैं जिसमें आप मुझसे निपटना चाहते हैं, लेकिन मैं सच्चाई चाहती हूँ। आइए सत्य के प्रेमी बने और किसी भी अन्य चीज की तुलना में सत्य को अधिक चाहें, और आइए उन चीजों से भागना बंद करें जिनका परमेश्वर चाहते हैं कि हम सामना करें और जिनसे निपटें।
इस कार्यक्रम को Joyce Meyer Ministries के मित्रों और भागीदारों द्वारा संभव बनाया गया है।